अगर आप b.a फर्स्ट ईयर में हैं तो किसी न किसी दिन आपको दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों का सामना अवश्य करना पड़ेगा। तो आप चाहते हैं कि क्या दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को याद करके उसका सामना किया जाए? पहले मॉडम करके हम उसकी ट्रिक बना करके और उसको बिना याद किए हुए उसको हल करने की ट्रिक अगर ढूंढ दें आपके सामने तो कैसा रहेगा? बहुत अच्छा रहेगा ना? तो चलिए उसी ट्रिक के बारे में आज बात करते हैं कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को याद करने से कैसे बचे। ठीक, कैसे बचे दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को हल करने के मतलब उसको याद करने से। तो हल करने की सबसे आसान ट्रिक, धमाकेदार ट्रिक, ट्रिक का बाप, ट्रिक नहीं ये ट्रिक का बाप है। आइए बात करते हैं उस ट्रिक की। ट्रिक है मित्रों यही, जैसे कि मैं मान लिया दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछा गया, तो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में मुख्य दो तीन पहलू ऐसे होते हैं जो कि आपको पता होनी चाहिए। जैसे कि कोई प्रश्न पूछ लिया गया, मान लिया निर्धनता, समाजशास्त्र का एक टॉपिक ले ले, निर्धनता पूछा गया, निर्धनता की अवधारणा दीजिए, फला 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 कुछ भी पूछा गया पीछे, निर्धनता की अवधारणा दीजिए, निर्धनता की अवधारणा देते हुए उसके विभिन्न कारणों एवं परिणामों पर चर्चा कीजिए। इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। ठीक, अब देखिए इसी प्रकार से हर टॉपिक से प्रश्न आते हैं। b.a में ऐसे ही प्रश्न आते हैं। अब उसमें आपको वो नहीं देगा कि एकदम से तार्किक क्षमता वाला देगा जो यूपीएससी पूछता है, बिल्कुल नहीं देगा वैसा। बस आपको थोड़ी बहुत समझ होनी चाहिए, बेसिक समझ, वही उसी समझ के बारे में बताएंगे, वही समझ ट्रिक होगी। और किस प्रकार से आइए अभी समझते हैं उसको। जैसे निर्धनता पे आपको लिखना है तो कैसे लिखेंगे? अब पूछा गया निर्धनता की अवधारणा दीजिए। अवधारणा मतलब समझ लीजिए क्या होता है। अवधारणा मतलब होता है उसका मीनिंग और डेफिनेशन। तो सबसे पहले जानिए, अगर किसी चीज, कोई चीज पूछी जा रही दीर्घ उत्तरीय में तो उसकी मीनिंग आपको थोड़ी बहुत पता होनी चाहिए और डेफिनेशंस। बस एक आध जो है विद्वान उन्हीं का रट लीजिए, एक आध विद्वान का याद कर लीजिए, बाकी अपने मन से थोड़ा बहुत इधर उधर का बना करके उन विद्वान के माध्यम से लिख दीजिए। चार छह विद्वान का नाम याद कर लीजिए, आप आराम से लिख देंगे, बहुत अच्छा नंबर मिलेगा। ठीक कि फलाने ने ये कहा है। बस ये हो कि थोड़ा सा उससे मिलता जुलता हो, पूरी उनकी भाषा नहीं लिखने की जरूरत है, ना याद करने की जरूरत है। ठीक, हमने देखा। दूसरे नंबर पे अगर इतनी बात आपको नहीं पता तो जो भी आपको पता है तो उसको लिख सकते हैं शुरुआत में। उसके बाद में आता है आपका मेन चीज, चरण आता है ट्रिक का। जैसे कि हर एक प्रश्न में पूछा जाता है कारण परिणाम, ये दो चीज मेन होते हैं, और महत्व, कारण परिणाम महत्व विशेषता, कारण परिणाम महत्व विशेषता। ठीक, चार पहलू होते हैं दीर्घ उत्तरीय प्रश्न के। अब कारण क्या, सबसे पहले अगर किसी चीज का कारण पूछा रहा है मेरे, पूछा जा रहा है मेरे प्यारे दोस्तों, तो सबसे पहले उसका कारण लिखेंगे कौन सा? सबसे पहले लिख दीजिए आप सामाजिक कारण, दूसरा नंबर आर्थिक कारण, तीसरा नंबर राजनीतिक कारण, चौथा नंबर सांस्कृतिक कारण, पांचवा नंबर भौगोलिक कारण, छठवां नंबर पर्यावरणीय कारण। अब कितने कारण लोगे? छह कारण हो गए आपके, यही छह टॉपिक, मतलब छह अगर यही आसानी से आप लिख देंगे पूरा दीर्घ उत्तरीय प्रश्न समेट जाएगा इसी में। ठीक, तो मान लिया अच्छा ये लिख दिए, उसके बाद में परिणाम आएगा। परिणाम क्या क्या पड़ेगा उस पर, उससे क्या क्या परिणाम पड़ रहा है समाज पर, तो सामाजिक प्रभाव, राजनैतिक प्रभाव, ठीक, सांस्कृतिक प्रभाव। तो इस प्रकार से आप ये चार पांच पहलू ऐसे रट लीजिए, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, इसके बाद में ये सारी चीज़ें रट लीजिए कि हाँ ये ये चीज़ें हैं। अब उनको रटना नहीं है। राजनीतिक, आर्थिक, अब राजनीतिक जानते हैं कि राजनेताओं मतलब जुड़ा हुआ जो राजनीतिक पहलू होता है उससे जुड़े हुए प्रभाव पड़ते हैं, यानी इन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, आर्थिक क्षेत्र पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो आप यही समझ लीजिए कि आर्थिक क्षेत्र क्या होता है, राजनीतिक क्षेत्र क्या होता है, सामाजिक क्षेत्र क्या होता है, सांस्कृतिक क्या होता है, भौगोलिक क्या होता है, पारिस्थितिक क्या होता है, पर्यावरणिक क्या होता है। बस इतने मुद्दों को आप समझ लेंगे सही से कि ये क्षेत्र कौन से होते हैं, बस। तो वही देख लीजिएगा कि इसका प्रभाव कितना ज़्यादा उस पर पड़ रहा है, तो प्रभाव पड़े चाहे परिणाम पड़े, महत्व पूछा जाए तो उसी परिप्रेक्ष्य में महत्व, सामाजिक महत्व, आर्थिक महत्व, राजनीतिक महत्व, बस इसी पहलू पर आप पूरा कर सकते हैं। तो आपको बिल्कुल रटने की जरूरत नहीं, बस इन पहलुओं को थोड़ा बहुत आपको समझ लेना है। तो इन पहलुओं को समझने के लिए मैं नेक्स्ट वीडियो बना दूंगा, उसमें हम इन पहलुओं को समझ लेंगे कि आर्थिक कारक में क्या होता है, राजनीतिक कारक में और इस प्रकार के कारकों में क्या चीज़ें होती हैं। तो फिर मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।